Hello friends, I am Balram और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Law QUESTION देखने वाले हैं हम जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, लॉ से रिलेटेड, CONSTITUTION से रिलेटेड, वही क्वेश्चन हम देखने वाले हैं किसी भी यूनिवर्सिटी के एंट्रेंस एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। अगर आप लॉ स्टूडेंट हैं तो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल है, ये हेल्पफुल हैं, आपको कहीं भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम यही क्वेश्चन देखने वाले हैं, जैसे कि हमने पार्ट फर्स्ट, पार्ट टू इस पे बनाया हुआ है और उसके आगे हम क्वेश्चन देखने वाले हैं। थर्टी फिफ्थ, थर्टी फाइव क्वेश्चन तक हमने देख चुके हैं और इस वीडियो में उसके आगे भी क्वेश्चन देखने हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि प्रतियोगी परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाने वाले भारतीय संविधान संबंधी महत्वपूर्ण जानकारी देखने वाले हैं। तो ये हमारी सीरीज़ चल रही है, part first, part two, second upload हो चुका है, वो आप जाके देख सकते हैं। अगर आप ये पार्ट देख रहे हैं तो उससे पहले की पार्ट देखें। अ, बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है, हेल्पफुल क्वेश्चन आंसर है, जो रिपीटेड क्वेश्चन है वही हम क्वेश्चन देख रहे हैं, तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हम thirty fifth question, thirty sixth question देखेंगे। तो हम करते हैं वीडियो स्टार्ट। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको जो लेटेस्ट अपडेट है वीडियो का मिलता रहे, किसी भी यूनिवर्सिटी के लेटेस्ट अपडेट से और प्रिपरेशन की वीडियो का आपको वीडियो मिलता रहे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। इसके पहले के क्वेश्चन हमने पार्ट फर्स्ट, पार्ट टू में देख चुके हैं और ये पार्ट हमारा थर्ड पार्ट है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। क्वेश्चन थर्टी सिक्स, केंद्र सरकार का प्रथम विधि अधिकारी, फर्स्ट लॉ ऑफिसर कौन होता है? इसमें हम ऑप्शन देखेंगे और राइट ऑप्शन भी देखेंगे इसमें। हाँ, ए ऑप्शन भारत का मुख्य न्यायाधीश, केंद्रीय विधि मंत्री, महान्यायवादी, महाधिवक्ता। तो हम इसका राइट ऑप्शन देखें तो है हमारा राइट ऑप्शन है सी इज राइट ऑप्शन, महान्यायवादी। हम चलते हैं थर्टी सेवेंथ क्वेश्चन पे। संघ राज्य क्षेत्रों यूनियन टेरिटरीज का प्रशासन कौन चलाता है? यूनियन टेरिटरीज का प्रशासन कौन चलाता है? ए ऑप्शन उपराज्यपाल, बी राष्ट्रपति, राज्य द्वारा नियुक्ति शासक, सी मुख्यमंत्री, डी उपरोक्त सभी। तो इसका हम राइट ऑप्शन देखने वाले हैं, कौन सा राइट ऑप्शन है? तो हम देखते हैं B option is right option, राष्ट्रपति द्वारा नियुक्ति प्रशासक। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, थर्टी एथ क्वेश्चन, भारत के प्रथम राष्ट्रपति प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन थे?
तो हम देखने वाले हैं भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो A option doctor Bhimrao Ambedkar, B option doctor Rajendra Prasad, C Mahatma Gandhi, D Pandit Jawaharlal Nehru. तो हम देखने वाले हैं कौन थे। तो राइट ऑप्शन है हमारा B option is right option, doctor Rajendra Prasad. हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं। स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय governor general, India governor general कौन थे? तो हम देखने वाले हैं चक, A Chakravarti Rajagopalachari, B Sachchidananda Sinha, C Lord Mountbatten, D doctor Rajendra Prasad. तो हम देखने वाले हैं राइट ऑप्शन, तो A option is a right option, Chakravarti Rajagopalachari. तो हम देखने वाले हैं फोर्टी क्वेश्चन, चालीस नंबर का क्वेश्चन देखने वाले हैं। राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा तथा राज्यसभा में मनोनीत किए जाने वाले सदस्यों की संख्या क्रमशः है। ए ऑप्शन बारह व टू, बी दो व बारह, सी सेवन व फाइव, डी फाइव व सेवन। तो इसका हम राइट ऑप्शन देखने वाले हैं B option is a right option. हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, फोर्टी वन। लोकसभा या राज्यसभा के दो अधिवेशनों के बीच अधिकतम कितने समय का अंतर होता है? ए तीन माह, बी फाइव माह, सी सिक्स माह, डी कोई निश्चित सीमा नहीं। तो हम इसका एक निश्चित आंसर देखते हैं कौन सा राइट ऑप्शन है। तो हमारा ऑप्शन है C option is the right option, six माह। फोर्टी टू क्वेश्चन देखते हैं। राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख स्टेट एग्जीक्यूटिव हेड कौन होता है? ए मुख्यमंत्री, बी राज्यपाल, सी विधानसभा अध्यक्ष, डी कोई नहीं। कोई तो होता होगा। तो हम देखने वाले हैं राइट ऑप्शन कौन होता है? राज्यपाल। जो राज्यपाल, A option is a right option. हम देखने वाले हैं फोर्टी थ्री क्वेश्चन, संविधान के अनुसार विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो A option five hundred, B option five hundred twenty five, C five hundred fifty two, D four seventy five. तो हम इसका राइट ऑप्शन देखने वाले हैं। A option is a right option, five hundred. Forty four question देखने वाले हैं। वर्तमान में भारत में कुल कितने राज्यों में विधान परिषदें लेजिस्लेटिव काउंसिल विद्यमान हैं? तो ए, ए ऑप्शन देखें तो three, B four, C five, D six. तो हम देखने वाले हैं सही उत्तर, तो D option is a right option, six.
फोर्टी फिफ्थ क्वेश्चन देखें, राज्य का मंत्रिमंडल स्टेट्स कैबिनेट सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो ए ऑप्शन विधानसभा, बी विधान परिषद, सी राज्यपाल, डी मुख्यमंत्री। तो हम इसका राइट ऑप्शन देखने वाले हैं। A option is a right option, विधानसभा। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन 46, विधानसभा का वर्ष असेंबली ईयर्स में कम से कम कितने अधिवेशन होने अनिवार्य हैं? A option 2, B 3, C 4, D 5। तो हम देखने वाले हैं right option, A option is a right option 2। किस राज्य में विधानसभा सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है? किस राज्य में विधानसभा सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है? तो हम देखने वाले हैं कौन सा राज्य है। A option Bihar, B Uttar Pradesh, C Madhya Pradesh, D Rajasthan. तो देखने वाले हैं किसमें उत्तर प्रदेश, किस राज्य में? उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक संख्या है सदस्यों की विधानसभा में। हम देखने वाले हैं 48 क्वेश्चन, जम्मू कश्मीर क्या हो गया? तो हम इसके आगे देखने वाले हैं 48 को, जम्मू कश्मीर राज्य को किस अनुच्छेद जम्मू एंड कश्मीर आर्टिकल के अंतर्गत विशेष राज्य स्पेशल स्टेटस का दर्जा प्राप्त है? तो हम देखने वाले हैं किस अनुच्छेद के द्वारा। ए ऑप्शन अनुच्छेद 352, बी अनुच्छेद 358, अनुच्छेद 370, अनुच्छेद 394। तो हम देखने वाले हैं सही उत्तर 370। जैसे कि 370 का आप न्यूज़ देखते हैं तो बहुत मुद्दा चलता है, तो आप जानते होंगे। तो हम देखने वाले हैं आगे फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन पे, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक comptroller and auditor general of India किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो हम देखने वाले हैं किसके द्वारा किया जाता है। ए ऑप्शन संसद, बी ऑप्शन राष्ट्रपति, सी प्रधानमंत्री, डी योजना आयोग। तो हम देखने वाले हैं सही उत्तर, उत्तर है राष्ट्रपति। A B option is a right option. Question 50, Bharat का उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया कहाँ अवस्थित है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया कहाँ पे स्थित है हम देखने वाले हैं, जैसे कि आप जानते होंगे लेकिन हम देखने वाले हैं, ऑप्शन दिया तो देखते हैं। Option A New Delhi, B Kolkata, C Mumbai, D Chennai. तो राइट ऑप्शन है इसमें वो है न्यू दिल्ली, नई दिल्ली।
न्यू दिल्ली। हम देखने वाले हैं क्वेश्चन 51, भारत के सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में न्यायाधीश की कुल संख्या कितनी होती है? भारत के सर्वोच्च न्यायालय में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में न्यायाधीश की संख्या कितनी होती? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नॉलेजेबल क्वेश्चन है। देखने वाली कितनी होती है? A 24, B 25, C 34, D 27। तो होती है 34। C option is a right option. A मुख्य न्यायाधीश से 34 न्यायाधीश, वर्णन अनुच्छेद 124 में ये आपको मिल जाएगा। तो हम देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 52। 52 क्वेश्चन देखें तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? ए ऑप्शन संसद, बी राष्ट्रपति, सी बार काउंसिलिंग के सदस्य, डी सभी उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के मतों के आधार पर राष्ट्रपति। तो हम राइट ऑप्शन देखेंगे इसका B, B option is right option, राष्ट्रपति। हम देखने वाले हैं 53 क्वेश्चन, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल है। जो सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश होते हैं उनका कार्यकाल कितना होता है हम देखने वाले हैं। ए 5 वर्ष, बी 7 वर्ष, सी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, डी 65 वर्ष की आयु पूरी होने तक। तो हम इसका राइट ऑप्शन देखने वाले हैं तो 65 वर्ष की आयु पूरी होने तक। हम देखने वाले 54 क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश हैं K N, option A K N Wanchoo, G V Mavalankar, C Hiralal J Kania, D Sukumar Sen. तो हम इसका सही उत्तर देख लेते हैं, Hiralal J Kania, C option is a right option. हम देखने वाले फिफ्टी फिफ्थ क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का। इसके आगे हम देखेंगे फोर्थ पार्ट में, ये हमारा थर्ड पार्ट है, आगे हम देखेंगे फोर्थ पार्ट में। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें ताकि आपको ये सीरीज़ मिलती रहे, वीडियो मिलती रहे। तो हम फिफ्टी, पचपनवा क्वेश्चन देख लेते हैं। वर्तमान में भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या, तो ये बहुत ही इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है। वर्तमान में भारत में उच्च न्यायालयों की कुल संख्या, तो 21, ऑप्शन ए 21, बी 22, सी 24, डी 28। तो हम देखने वाले हैं सही उत्तर कितने हैं, तो हम देखने वाले 21, A option is a right option, 21। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अच्छ-, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो। अपने फ्रेंड्स को भी ये वीडियो शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो।